अब तो अन इंस्टाल आप्लिकेशन इन यूप अन्डॉइड जो प्रोसेस है बहुत जरुरी है इसके बारे में जानना विए सबसे बड़ा प्रोब्लम है जब भी आपको Android Mobile लेते तो वहाँ पर आपको कोई सारे ऐसे application मिलता है as a system application के base पर जिसको हम बिल्कुल भी use नहीं करते हैं यानि कि वो हमारे लिए एक rest of application है तो उस application को लेकि जब आप delete करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको कोई भी delete करने का option नहीं मिलता है यानि कि uninstall करने का option नहीं मिलता है because वो एक system application है तो यह सबसे बड़ा major issue है because यह हमारे memory card को भी consume करता है पड़े-पड़े तो कुछ sense नहीं बसता है याप आप देख सेथे chrome browser वैसे तो यह हमारे लिए useful browser है लेकिन यहाँ पर अगर आप देखते तो यहाँ पर कोई भी uninstall करने का option नहीं मिलता है because यह system application है तो ऐसे और भी application आपके android mobile में as a default base में मिलते हैं जिसको आप uninstall नहीं कर पाते हैं तो इस process problem को किस तरह के से solve करना है जो प्रोसेस है काफी easiest है और किस तरह के से solve करना है वो मैं आपको बताता हूँ इसके लिए आपको अपने play store से एक application है जिसको अपने android mobile में install करना होगा जिसका नाम है system application यह system app remover है और यह completely free है इसको कोई access देने के जरूवत नहीं है लेकिन एक बात बता देता हूँ इस process को complete करने के लिए इस application को use करने के लिए अगर आप सच में अपने कोई system application को अनिस्टॉल करना चाहते है तो यहाँ पे आपका android mobile rotate होना चाहिए अगर android ही rotate नहीं होगा आपका तो आप इस process को complete नहीं कर पाएंगे बिकोज यहाँ पे rotate होना बहुत ही ज़रीर है आप जानना चाहते हैं कि आप किस तरीके से आपने android mobile को root कर सकते है या तो आपका mobile android rotate है या नहीं यह check करने के लिए आपको अपने youtube पे और भी कई सारी videos मिल जाएगे आप वहाँ से check out कर सकते हैं आप देख सते हैं को कई सारे कोई सारे application को delete आरने install करने के options आपको यहाँ बिल जाते है जो जड़ाइएब करें कि यहाँ पे नीचे वह application के जाएगा बस आपको यहाँ पर right tick करना है उसके बाद जो जड़ा application को नीश्टाल करना है उस पर बस आप टिक करते जाए और लीचे आपका वह application को uninstall करने का option आपको यह पर दिखता जाएगा यह एकदम genuine application है इसके help से आप easily system application को uninstall कर सकते हैं लेकिन आपका android mobile अगर rotate होगा तो so that's it all about I hope you like this information thanks for watching